Hello friends, हमारे कंपटीशन में वोकेब एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है और फ्रेंड्स अगर English का कोई कंपटीशन हो और उसमें वोकेब ना आए, that's quite impossible. लेकिन फ्रेंड्स जब भी हम एनालाइज करते हैं तो हम ये देखते हैं कि जो वोकेब है हमारा वही वीकेस्ट पॉइंट होता है जिसकी वजह से हम सिलेक्शन नहीं ले पाते। फ्रेंड्स वोकेब को लर्न करने के लिए अगर कोई बुक है, एक अकेली बुक है वोकेब के लिए, वो है वर्ड पावर मेड इजी। और friends word power made easy आपने नाम सुना होगा ऑलरेडी इसका, अ बुक बाय नॉर्मन लुइस। और इस बुक में ऑथर ने जो रूट्स के माध्यम से जो वर्ड्स हैं वो एक्सप्लेन कराए हैं। और इस बुक को करने के बाद हमें वर्ड्स की जो रूट है वो हमें लर्न हो जाती है, जिससे ये जो लर्निंग प्रोसेस है हमारी वोकेब की, वर्ड्स की, वो बड़ी ईजी हो जाती है। उस बुक को फ्रेंड्स हम ऑलरेडी हम चैनल पर कर चुके हैं, वो अवेलेबल है पूरी प्लेलिस्ट। और उस बुक के बाद लगभग हमें लगता है ट्वेंटी परसेंट वोकेब और है जो हमें स्टडी करनी है। और फ्रेंड्स इसके लिए एक मार्केट में दूसरी बुक है SP bakshi. Sp bakshi साहब ने जो वोकेब दी है वो नो डाउट बहुत अच्छे वर्ड्स उन्होंने सेलेक्ट किए हैं। उनके जो वर्ड्स हैं वो ज़्यादातर तो नॉर्मन लुइस का ही सिलेक्शन है और उसके अलावा जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं डिफरेंट, वहाँ से उन्होंने उनको पिक किया है। तो फ्रेंड्स जो ये जो लेक्चर है हमारा वोकेब का, इसमें हम Sp bakshi साहब के ही वर्ड्स डिस्कस करते चलेंगे और हम जो वोकेब है यहाँ टेन वर्ड्स पर डे पर लेक्चर हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स वोकेब एक ऐसी प्रोसेस है जिसको हम प्लेंटी नहीं ले सकते, इसको हमें पीसेज में थोड़ा-थोड़ा लेना पड़ता है। अगर हम बहुत ज़्यादा वर्ड्स एक बार लर्न कर लें तो फिर फ्रेंड्स वो हमें डाइजेस्ट नहीं हो सकते, ऐसा मेरा मानना है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए एक चीज़ बता दूं, जितने भी वर्ड्स Sp bakshi साहब के हैं जो इम्पोर्टेंट से, उनको मैंने एक क्रम से लिया है और आप इनको लेक्चर्स को देखेंगे तो एंजॉय करें। देखिए जो फर्स्ट वर्ड है वो है फ्रेंड्स एडामेंट। और इस वर्ड की बात करें तो ये वर्ड है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, यानी विशेषण है। और एडामेंट का जो मतलब होता है वो होता है फ्रेंड्स अटल, दृढ़, यानी you can say hard and inflexible, और Hindi में कहें हम इसको अटल या दृढ़। क्लियर फ्रेंड्स? अब एडामेंट कैसे है, जैसे हमारी नेचर होती है वो कैसी होती है एडामेंट। एक एग्जाम्पल हम इसमें सिंपल सा ले सकते हैं, his son is adamant that he will not go to school.
He will not go to school. Friends, एक चीज़ ध्यान रखिए, जो भी वर्ड है आपको लर्न करना है उस वर्ड को आप कोरिलेट ज़रूर कर लें, या तो कोई एडजेक्टिव है उसको आप नाउन से कोरिलेट कर लें, या उस पर एक सिंपल सा एग्जाम्पल वो फ्रेम कर लें, और आप उस एग्जाम्पल को लर्न करेंगे तो जो वर्ड है वो लंबे टाइम तक आपके माइंड में टिका रहेगा। Clear friends? तो एडामेंट हमने एग्जाम्पल लिया है, सन इज एडामेंट कि उसका बेटा दृढ़ है, अटल है कि वो स्कूल नहीं जाएगा। क्लियर? बच्चा जिद पकड़ के बैठ गया कि मुझे नहीं जाना है। और दूसरा एग्जाम्पल हो सकता है एडामेंट का, एडामेंट नेचर। किसी की ऐसी नेचर है और जो दृढ़ है, और एडामेंट नेचर किसकी थी फ्रेंड्स? भीष्म पितामह एक करेक्टर याद आता है, तो भीष्म पितामह महाभारत में थे, उनकी नेचर कैसी थी? वो एडामेंट नेचर थी। बात क्लियर? शायद अब आप भीष्म पितामह को मैंने कोरिलेट कर दिया तो आप वर्ड को कभी ना भूलें। देखिए, इससे एक नाउन बन जाता है और वो बन जाती है एडामेंस, एडामेंस, और एक और नाउन बन जाती है एडामेंसी। ये क्या है फ्रेंड्स? नाउन। देखिए, जो भी हम वर्ड लर्न कर रहे हैं तो सबसे पहला काम हमें करना है उस वर्ड को ये देखना कि वो क्या है, उसकी जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो क्या है, नाउन है, प्रोनाउन है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, तभी हम वर्ड को लर्न करें करें। ऐसा ना करें हमने वर्ड लिया उसको रटना शुरू कर दिया, ये उसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच देखे बिना। Clear friends? चलिए, क्लियर हुआ वर्ड। सेकंड वर्ड लेते हैं हम एडवर्स। बड़ा कॉमन वर्ड है और एडवर्स कहते हैं फ्रेंड्स प्रतिकूल को। ये भी एडजेक्टिव है और इसको कहते हैं हम प्रतिकूल। क्लियर फ्रेंड्स? जिसे हम कह देते हैं अनफेवरेबल। क्या? अनफेवरेबल। जैसे हम कह देते हैं, कह सकते हैं friends adverse, sorry adverse weather या एडवर्स कंडीशन या एडवर्स सर्कमस्टांसेस। एडवर्स वेदर यानी हम कह दें प्रतिकूल मौसम, मौसम में बदलाव है, हमारे अकॉर्डिंग नहीं है, तो हम उसको कह सकते हैं एडवर्स वेदर। या कोई कंडीशन है, कोई स्थिति ऐसी है जिसको हम हमारे अनुरूप नहीं चल रही है कोई चीज़ें, तो उसको हम कह सकते हैं एडवर्स कंडीशन।
या पॉकेट में पैसा नहीं है, होना चाहिए था, तो हम कह सकते हैं भाई सर्कमस्टांसेस कैसी हैं हमारी, वो प्रतिकूल हैं, वो हमारे अनुसार नहीं है। तो वहाँ हम यूज़ करते हैं फ्रेंड्स एडवर्स सर्कमस्टांसेस, यानी प्रतिकूल परिस्थितियाँ। क्लियर हुआ फ्रेंड्स? और जो एडवर्स है इसी से एक वर्ड और बन जाता है, वो बन जाता है एडवर्सिटी। क्या? एडवर्सिटी। और ये नाउन है, ध्यान ये रखें इस सिटी में एस आता है, सी नहीं आता। एडवर्स, चूंकि एडवर्स है, यहाँ एस है तो यहीं से एस I T Y ये हो जाता है। और इसको कहते हैं हम, एडवर्सिटी को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, इसको कहते हैं हम विपत्ति। Sweet are the uses of adversity. Clear friends? अभी पीछे हमने एक कोट पढ़ी थी, तो चलिए इसको नोट भी कर लेते हैं अब। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है अफेक्टेड। और जो अफेक्टेड है, अफेक्टेड का मतलब होता है फ्रेंड्स बनावटी, यानी किसी का जो व्यवहार है, जो तरीका है, वो क्या है, बनावटी है। तो वहां हम यूज कर सकते हैं अफेक्टेड मैनर। और ये वर्ड की बात करें तो फ्रेंड्स ये एडजेक्टिव है और बनावटी। क्लियर फ्रेंड्स? तो बनावटी व्यवहार, तो हम क्या यूज कर सकते हैं इसके लिए, अफेक्टेड मैनर, बनावटी व्यवहार। बात क्लियर हुई फ्रेंड्स? इसी के साथ साथ एक मीनिंग और इस वर्ड का निकलता है, वो मिलता, वो निकलता है इन्फ्लुएंस्ड, यानी प्रभावित। क्लियर फ्रेंड्स? जैसे हम कह देते हैं कि बाढ़ प्रभावित क्षेत्र, तो वहां हम यूज कर सकते हैं फ्लड अफेक्टेड एरिया। क्लियर? तो यानी दूसरा, एक तो बनावटी निकला और दूसरा मीनिंग निकला इसका प्रभावित, और you can say influenced, influenced. Clear? और एग्जाम्पल क्या हो सकता है, फ्लड अफेक्टेड एरिया, यानी बाढ़ प्रभावित क्षेत्र। क्लियर हुआ फ्रेंड्स वर्ड? चलिए नेक्स्ट वर्ड है इसके बाद एलाय।
देखिए जो एलाई है, पहले तो इसके जो होमो होमोफोन्स कई आ जाते हैं। एलाई है, एली है, एलॉय है और एलाई है। तो चलिए पहले इस मेन वर्ड की बात कर दी, A double L A Y, allay. Allay का मतलब होता है फ्रेंड्स कम करना, और ये जो वर्ड है इसकी बात करें हम तो ये है वर्ब, क्लियर, बिफोर वर्ब, यानी कम करना। क्या कम करना, इसके इसके लिए Synonym हो सकते हैं हमारे पास सूद, क्लियर, और बिली sorry relieve, soothe and relieve. Spelling शायद मिस्टेक हो गई friends, R E L I E V E, relieve, clear. तो सूद आराम पहुंचाना और रिलीव कम करना, कम करना और आराम पहुंचाना इस एल आई का मतलब होता है। In sooth I know not why I am so sad. ध्यान आया किसकी कोटेशन है? चलिए कोई बात नहीं, नहीं आया तो। तो यहाँ फ्रेंड्स जो सूद है इसका मतलब है कम करना, और यानी एल आई का मतलब है सूद और रिलीव। तो एल आई का हम यूज़ कैसे करें, और ये सूद क्या करता है, कम किसको करता है, जैसे हंगर को कम कर सकता है, हंगर, पेन और फियर है, ऐसी चीज़ों को अगर हमें कम करना है तब हम यूज़ करते हैं एल आई का। Clear, hunger, pain and fear, यानी हम कह सकते हैं एल आई हंगर भूख कम करना, एल आई पेन पेन कम करना, एल आई फियर डर को कम करना। एक एग्जाम्पल होता है कि कभी-कभी कहते हैं भूख में जो गुल्लड़ हैं वो भी पकवान होते हैं, तो यानी sometimes stale breads allay our hunger, sometimes stale bread allays our hunger, कि कभी-कभी जो बासी रोटियां हैं वो भी हमारी भूख को कम कर देती हैं, भूख को मिटा देती हैं। क्लियर फ्रेंड्स, तो यहाँ अलाइज हमने ऐसे यूज कर लिया। इससे मिलता जुलता एक दूसरा वर्ड है alley, A double L E Y, alley. देखिए यहाँ तो ए है स्पेलिंग में, यहाँ ई है, और ये जो एली है इसका प्रोनाउंसिएशन भी एली हो जाता है, एल आई नहीं है, ये ध्यान रखें एली। और एली किसे कहते हैं फ्रेंड्स, किसी गली को या पगडंडी को एली कहा जाता है। और इसको हम लर्न कर सकते हैं, हम कह सकते हैं ब्लाइंड एली।
यानी बंद गली। ब्लाइंड एली किसको कहा जाता है फ्रेंड्स? बंद गली को हम ब्लाइंड एली कहते हैं। क्लियर? तो ये वर्ड क्लियर हुआ। देखिए होमोफोन्स हैं दोनों, बहुत ज़्यादा मिस्टेक मत कर लेना कभी इनको लर्न करने में, स्पेलिंग भी गलत कर लो और गलती हो जाए। एक दूसरा वर्ड होता है friends A double L Y L I. देखिए यहाँ तो ए है, यहाँ ई है, और यहाँ ना ए है ना ई है, तो ये है ए डबल एल वाई। इसका प्रोनाउंसिएशन भी है एल आई या एल आई। और ये जो वर्ड है ये है फ्रेंड्स, अगर नेचर की बात करें तो ये एल आई नाउन भी है और वर्ब भी है, यानी एन और we, bracket में मैं लिख रहा हूँ N for noun V for verb. तो इस एल आई का मतलब होता है फ्रेंड्स मित्र। क्या? मित्र। जैसे नाटो एलाई, वहाँ वर्ड बहुत यूज होता है नाटो एलाई, तो यानी मित्र। और दूसरा आप कह सकते हैं सहयोगी। हम कह लें एक इससे एक दूसरा हम वर्ड बना लें, हम कह सकते हैं इसको political, C A L, political ally, political ally. तो क्या मतलब हो गया पॉलिटिकल एलाई, यानी राजनीतिक मित्र, राजनीतिक सहयोगी। बात क्लियर है फ्रेंड्स? एक और इसी से मिलता जुलता वर्ड बन जाता है और वो बन जाता है A double L O Y, alloy. क्या फ्रेंड्स? एलॉय। ये तो एल आई है, एल आई है, एल ई है, ये भी एल आई है और ये है एलॉय। और इस एलॉय का मतलब होता है फ्रेंड्स मिश्र धातु। और ये क्या है? ये नाउन है और मिश्र धातु, मिश्र भी गलत लिखा गया फ्रेंड्स, ये वाला मिश्र है, ठीक, मिश्रा वाला मिश्र धातु। तो ये एलॉय क्या होता है? मिश्र धातु से मतलब होता है जो मेटल्स हमें मिलती हैं नेचर में, वो किसके रूप में मिलती हैं? वो मिश्र रूप में मिलती हैं और उनको बाद में प्योर कर लिया जाता है, रिफाइन कर लिया जाता है, तो वहाँ हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं एलॉय, यानी मिश्र धातु। बात क्लियर है फ्रेंड्स? और दूसरा भी वर्ड एक और आता है, अयस्क आता है, अयस्क के रूप में मिलती है हमें। तो चलिए फ्रेंड्स, फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास अकॉर्ड। और अकॉर्ड क्या होता है? अकॉर्ड होता है के अनुरूप होना, से मेल खाना, मेल या संगति। क्या है फ्रेंड्स? अकॉर्ड। और ये नाउन भी है और वर्ब भी है। शायद ये फाइव, शायद फाइव होगा या सिक्स होगा, देख लेना। अकॉर्ड नाउन भी है और वर्ब भी है। मतलब क्या है फ्रेंड्स इसका? से मेल खाना या के अनुरूप होना, अकॉर्ड। चलिए प्रोनाउंसिएशन भी लिख देता हूँ कुछ डिफिकल्ट का, से मेल खाना या के अनुरूप होना। बात क्लियर है? और दूसरा हम कह सकते हैं मेल और अगर ये तो देखिए से मेल खाना या अनुरूप होना, ये तो है इसका वो सेंस जो वर्ब के रूप में मिलता है। लेकिन अगर नाउन के रूप की बात करें तो नाउन में क्या सेंस मिलता है, वो मिल जाएगा हमें मेल और संगति। क्लियर फ्रेंड्स, मेल और संगति। कई बार हम कह देते हैं भाई मेरी जो नेचर है वो मेरी पत्नी से बड़ी मिलती जुलती है, हालांकि शायद कम ही ऐसा होता होगा, जो मैरिड लोग हैं वो जान सकते हैं कैसा होता है। My views accords with those of my wife. My views कि जो मेरी नेचर है, मेरे जो व्यूज हैं, accords with those of my wife. बात क्लियर हो गई। तो क्या मतलब निकला इस सेंस का कि मेरे जो व्यूज हैं, मेरी जो नेचर है वो मेरी पत्नी से मेल खाती हुई है। एक फ्रेज बन जाता है फ्रेंड्स, अक्सर हमें मिलता है in accord with, in accord with. और इस इन अकॉर्ड विद का जो मतलब होता है वो होता है फ्रेंड्स जिसको हम कह देते हैं अकॉर्डिंग टू, यानी के अनुसार। तो क्लियर हुआ अकॉर्ड। नेक्स्ट वर्ड है friends adulterate, A D U L adult, T E R A T E, adulterate. और एडल्ट्रेट का मतलब होता है फ्रेंड्स, ये देखिए जो जो वर्ड है एडल्ट्रेट, ये नाउन में भी यूज, सॉरी ये वर्ब में भी यूज होता है और एडजेक्टिव में भी यूज होता है। तो इसका मतलब होता है मिलावट करना या मिलावटी, एडल्ट्रेट, यानी ये वर्ब भी है और एडजेक्टिव भी है। वर्ब में तो इसका मतलब हो जाता है मिलावट करना, और अगर इस एडजेक्टिव की बात करें तो इसका मतलब हो जाता है मिलावटी। क्लियर फ्रेंड्स, यूज कैसे करें? अच्छा, जिसको हम कह सकते हैं नॉट प्योर और नॉट जेन्युइन, नॉट जेन्युइन। ये जो वर्ड है जेन्युइन, जेन्युइन का मतलब होता है असली, pure. Clear. Milkman adulterate milk with water. जो दूधिया है वो क्या करते हैं, प्योर तो देते नहीं है, पानी मिला के देते हैं। तो इसी वर्ड, इसी सेंटेंस को फ्रेम कर लें हम, milkman adulterate milk with water. एक दूधिया की बात करें या सबकी करें, चलो सबकी बात कर लेते हैं। Milkman adulterate milk with water, यानी जो दूधिया हैं वो दूध में पानी की मिलावट करते हैं। Clear friends? और इस एडल्ट्रेट का एक मीनिंग और होता है फ्रेंड्स, एडजेक्टिव में हो जाता है और उसको हम कह देते हैं अनफेथफुल, यानी एक ऐसी पत्नी जो अपने पति के प्रति वफादार नहीं है उसको हम कह देते हैं अडल्ट्रेट लेडी। क्लियर? यानी एक मीनिंग और निकल के आया अनफेथफुल, और you can say adulterate lady. Clear? चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं एजिलिटी। क्या फ्रेंड्स? एजिलिटी। एजिलिटी क्या होती है? एजिलिटी होती है निम्बलनेस, यानी फुर्ती। एजिलिटी, और देखिए एजिलिटी है जहां भी I T Y आ जाता है, ये ज़्यादातर वर्ड्स क्या होते हैं, ये नाउन होते हैं। ये भी एक छोटी सी पहचान है। यानी एजिलिटी क्या है? फुर्ती, और फुर्ती कह सकते हैं ये जिसको आप कहते हैं चपलता। क्लियर? फुर्ती जानते हैं। और दूसरा वर्ड और होता है निम्बलनेस। निम्बलनेस, देखिए एन ई डबल एस, ये भी जहां लग जाता है ये भी वर्ड्स को क्या बना देता है, ये ऐसा सफिक्स है जो वर्ड को नाउन बना देता है, निम्बलनेस यानी एजिलिटी, फुर्ती। एक एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि जो टेस्ट है हमारा, टेस्ट में इंक्लूड एजिलिटी। चलिए, टेस्ट में इंक्लूड एजिलिटी कि जो हमारा टेस्ट पेपर है उसमें हमें कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए फ्रेंड्स। एक तो एजिलिटी होनी चाहिए, इंटेलिजेंस होनी चाहिए और स्पीड होनी चाहिए। Clear friends? Intelligence and speed, फुर्ती भी हो, बुद्धि भी हो और तत्परता भी हो, स्पीड भी हो। बात क्लियर है? चलिए फिर नोट कर लेते हैं इसको। और देखिए ये भागने के सेंस में भी आता है। हम कह देते हैं he ran with agility and speed, कि वो स्पीड के साथ भागा। He ran with agility and speed. Clear friends? और इसी से एक वर्ड और मिल जाता है वो, और वो है फ्रेंड्स एजाइल। एजाइल का क्या मतलब होता है? एजाइल, और ये होता है फ्रेंड्स फुर्तीला। और इसकी नेचर क्या हो जाएगी वर्ड की, अगर एजाइल की बात करें तो ये हो जाएगा फ्रेंड्स एडजेक्टिव। क्लियर? चलिए अब बोर्ड पूरा भर गया, अब इसको आप नोट कर लीजिए।
देखिए, कोई व्यक्ति अगर एक बंदर की तरह फुर्तीला है, चूँकि फुर्ती की बात होती है तो अक्सर हम बंदर से तुलना कर देते हैं, अरे भाई बंदर की तरह कूद रहा है बच्चा, तो उसको हम क्या क्या कह सकते हैं कि he is as agile as a monkey. बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल मुझे याद आया, तो चलिए नोट कर लेते हैं इसको भी। He is as agile as a monkey, कि वो उतना फुर्तीला है जितना कि बंदर होता है। क्लियर फ्रेंड्स? नेक्स्ट वर्ड आता है एडमोनिश। एडमोनिश का मतलब होता है फ्रेंड्स चेतावनी देना या डांटना या फटकारना। क्लियर? एडमोनिश। और ये एडमोनिश क्या हो सकता है वर्ड? ये है फ्रेंड्स नाउन, यानी डांटना, फटकारना और चेतावनी देना। क्लियर हो गई बात? इसका एक Synonym मिलता है रेप्रीमेंट, यानी रेप्रीमेंड फॉर्मली। क्लियर? रेप्रीमेंड भी वही मीनिंग देता है, R E P R I, reprimand formally. Clear? ये इसका और एक मीनिंग निकल आया। कह सकते हैं जैसे क्लास टीचर ने स्टूडेंट्स को एडमोनिश कर दिया, तो the class teacher admonished the students. Clear है बात फ्रेंड्स? चलिए एक नेक्स्ट वर्ड यहाँ जो डिस्कस किया गया है वो है friends assuage, A double S U A G E, assuage. और इस एस्वेज का मतलब होता है फ्रेंड्स कम करना, रिलीव, स्मूथ, क्लियर, सूद। और नेच ये है क्या वर्ड एस्वेज? ये है फ्रेंड्स नाउन, सॉरी वर्ब, यानी एस्वेज, और मीनिंग निकलता है इसका कम करना या शांत करना, to calm, to pacify. Clear हुआ?
और एक और वर्ड आता है फ्रेंड्स, लेसन आता है, L E double S E N, to lessen, L E double S E N. देखिए L E double S O N, अगर इसमें ओ लगा दें लेसन तो हो जाता है पार्ट, कोई लेसन, लेकिन L E double S E N lessen, इसका मतलब होता है काम करना, सॉरी कम करना। क्लियर हुआ बात, क्लियर हुआ पॉइंट। तो काम, लेसन, सूद, सूद भी अभी हमने पीछे पढ़ा था। तो इसके यूज की अगर बात करें तो एस्वेज योर फियर, अपना डर कम कर लो, एस्वेज योर फियर यानी डर कम करना। Clear friends. और you can say he tried to assuage his bad feelings, कि उसने जो उसकी बैड फीलिंग्स थी उनको कम करने की कोशिश की। लिख लेते हैं इसको भी, he tried assuage his bad feelings. देखिए एक आपको राय और दे दूं मैं, जो भी हम वर्ड्स लर्न करते हैं, जब भी हम वर्ड पावर को लर्न करें तो उन वर्ड्स को हम ये ज़रूर देख लें कि वो सेंटेंस में किस तरह से यूज़ होगा। इससे फ्रेंड्स दो बेनिफिट होंगे। एक तो हमें वर्ड का जो परमानेंट शेड है वो पता लगेगी, यानी वर्ड हमें लंबे टाइम तक टिका रहेगा। क्लियर, वर्ड की परमानेंट शेड पता लगी, कहाँ कैसे यूज़ होना है। दूसरा, वर्ड हमें लंबे टाइम तक टिका रहा। तीसरा, जो हमारी लैंग्वेज है वो इम्प्रूव होगी। चौथी, जो हमारी स्पोकन है वो इम्प्रूव होगी। स्पोकन कुछ नहीं है, it's a just game of practice, practice का गेम है। आपके पास वर्ड पावर है, आप जानते हैं कोई वर्ड किस शेड में यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, तो आप उसको ईजिली स्पेल भी कर लेंगे और स्पीक भी कर लेंगे। लेकिन अगर आपको वर्ड की शेड ही नहीं पता कि वो कैसे यूज़ होना है, वो एडजेक्टिव की तरह यूज़ होना है, कौन से फ्रेम में वो यूज़ होना है, तो आपको वर्ड तो लर्न होगा लेकिन आप उसको कहीं यूज़ नहीं कर पाएंगे। कोई खजाना हमारे पास हो और वो यूज़ ना हो तो किस काम का फ्रेंड्स, तो बेकार हो जाता है, मिट्टी बन जाता है। पैसा वो है, खजाना वो है जो हम यूज़ करते हैं। क्लियर? तो जो वर्ड्स हैं वो भी हमारी एक प्रॉपर्टी है, और कैसी प्रॉपर्टी है? इंडिविजुअल प्रॉपर्टी है, हार्ड अर्न प्रॉपर्टी होती है, बड़ी मुश्किल से कमाई हुई प्रॉपर्टी होती है। क्या होती है? हमारी वोकैब, हमारी वर्ड पावर। तो ये जो वर्ड पावर है ये डेफिनेटली अगर आपकी है, आप बहुत ज़्यादा नहीं 500 वर्ड्स यहाँ लर्न कर लीजिएगा इस तरीके से, तो you will definitely feel changed. आपको लगेगा कि मैं पूरी तरह बदल गया हूँ। एक अच्छा खासा आपके पास, अ, वर्ड्स का जब एक भंडार होगा तो आप उनको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, आपकी संपत्ति है वो। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए एक वर्ड और यहाँ एसवेज के बाद दिया है और वो दिया है फ्रेंड्स एलिविएट। एलिविएट भी इसी का Synonym है और इसका भी मतलब होता है एलिविएट ये भी वर्ब है, इसका मतलब होता है कम करना। देखिए यहाँ जो वोकेब कर रहे हैं हम फ्रेंड्स, इनसे क्या क्या चीज़ें कवर होंगी हमारी। ये जो वर्ड पावर हम यहाँ कर रहे हैं, देखिए सबसे पहला काम हमें Synonym कवर होंगे, साथ साथ वर्ड के मीनिंग कवर होंगे, साथ साथ वर्ड के एंटोनिम्स कवर होंगे, क्योंकि हम वर्ड की कभी भी एंटोनिम को हमें लर्न नहीं करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। <clears throat> तो एंटोनिम कवर होंगे, इसी के साथ साथ वन वर्ड सब्सटीट्यूशन ये यहाँ कवर हो जाएंगे। ये चार टॉपिक हमें यहाँ से कवर हो जाएंगे। क्लियर फ्रेंड्स? एलिविएट कम करना, और क्या कम करना, जैसे alleviate your bad moods, alleviate your bad moods. भैया मूड ख़राब हो रहा है तो इसको ज़रा ठीक कर लो, मूड को कम कर लो, मीन्स एलिविएट कर लो, मूड जो ख़राब है उसको ठीक कर लो। Clear friends? Alleviate the horror, the horror यानी डर को कम करना, भय को कम करना। और you can say we should alleviate pollution problems, जो पॉल्यूशन प्रॉब्लम्स है हमारी उनको हमें कम कर देना चाहिए। क्लियर फ्रेंड्स? तो वहाँ भी हम इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं, एलिविएट पॉल्यूशन प्रॉब्लम्स। क्लियर हुआ? तो फ्रेंड्स हमने टेन वर्ड्स यहाँ आज के लेसन में, हमने आज के लेक्चर में सीखे, और ये आउटपुट कैसा रहा, आपको कितना मज़ा आया, किस लेवल तक आप इस लेक्चर से सेटिस्फाई हुए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और क्या मैं सही डायरेक्शन में जा रहा हूँ, जिस तरह से आपको वर्ड्स दे रहा हूँ या नहीं, ये भी आप मुझे गाइड करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.